हालो स्टुडेंट्स, आज मैं आपको मॉरल एडुकेशन के बारे में बताऊंगी जिसमें आपका फर्स्ट यूनिट है दा मैजिक वर्ड्स मैजिक वर्ड्स मिस क्या होता है? जादुरी सब देखो उस जादुरी सब में तीन वर्ड्स आते हैं देखो मैं उसे बता रहे when to say please, sorry and thank you please मिस क्या होता है? क्रिप्या और sorry मिस क्या होता है? चमा तथा thank you मिस होता है धत्यवार जैसे मैंने आपको बताया when to say please, sorry and thank you ये ऐसे तीन जादुरी वर्ड है जिसे आवे प्रति दिन अपने प्रियोग में लाना चाहिए चाहे वो छोटा हो या बड़ा जैसे कि मैंने यहां पे कुछ word standards लिखे हैं उसके मादर से मैं आपको बताती हूँ जैसे please, please give me your pen जैसे अगर मेरे पास pen नहीं है और मुझे लिखना हो तो मैं अगर किसी से ले रही हूं मांग रही हूं तो उसके लिए मुझे please word का यूज करना चाहिए अगर आप कोई की चीज किसी से मांगते हो तो उसके लिए आपको please use करना चाहिए उसी तरह sorry, sorry for hurting you अगर मैंने किसी को hurt किया, मतलब कि मैंने किसी को चोट पहुचा ही रहा तो उसके लिए मुझे sorry word use करना चाहिए अग उसी तरह thank you, thank you for your gift अगर किसी ने मुझे कोई उपहार दिया तो उसके लिए मुझे thank you word use करना चाहिए अगर आपके बस book पढ़ने के लिए नहीं है और किसी दोस्त ने आपको book दिया तो उसके लिए आपको उसको धन्यवाद बोलना चाहिए